नमस्कार दोस्तों, आजकल का लाइफस्टाइल जिस तरह से हम जी रहे हैं उसमें अधिकतर समय हम अपना स्क्रीन में बिताते हैं, जैसे कि लैपटॉप, मोबाइल, कंप्यूटर, जिससे हमारे आँखों में जो किरणें पड़ती हैं, ब्लू रेज पड़ते हैं, उससे हमारे आँखों में irritation होता है, स्ट्रेन होता है और dryness भी होता है, जिसकी वजह से कई बार हमें हेडेक भी होता है। तो हमें अपने आँखों का भी ख्याल रखना है। तो आज के वीडियो में मैं कुछ टिप्स बताऊंगा जिससे आप अपने आँखों का ख्याल रख सकते हैं, उस, उसका केयर कर सकते हैं और आप इन सब चीज़ों से बच सकते हैं अपने काम को बिना हैम्पर किए हुए। ऐसे ही हेल्थ से रिलेटेड अच्छे और यूज़फुल वीडियोस मैं लेकर के आते रहता हूं। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहली बात, हमें 20-20-20 का रूल को फॉलो करना है। तो इस रूल के अनुसार आपको हर 20 मिनट में आपको ब्रेक लेना है और 20 फुट की दूरी पर किसी सामान या फिर कोई गमला या फिर कोई चीज़ रखा हुआ है उसे 20 सेकंड तक घूरना है। ठीक है, नहीं समझ में आया तो चलिए मैं थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर देता हूँ। आप काम कर रहे हैं, 20 मिनट के बाद आप ब्रेक लें और आप अपने आसपास ऑफिस में देखें कि 20 फुट की दूरी पर कोई सामान या कोई गमला तो नहीं रखा हुआ है। ठीक है, उस गमले को आप 20 सेकंड तक घूर के देखें और फिर रिलैक्स हो जाएं। इससे क्या है कि आपका जो आँख का जो फोकस है वो बना हुआ रहेगा और कॉन्स्टेंटली हमारा आँख जो है एक नज़दीक स्क्रीन में लगा रहता है, वो दूर के डिस्टेंस को फोकस करेगा, तो उससे थोड़ा सा रिलैक्स मिलेगा। ठीक है, जो सेकंड टिप्स है वो है आपको वेल Hydrated रहना है। देखिए, जब भी हम स्क्रीन में काम करते हैं तो धीरे-धीरे हमारे आइज़ के जो मॉइस्चर होते हैं वो धीरे-धीरे ड्राई होने लगता है, जिसे हम dryness भी कहते हैं। इस dryness की वजह से irritation होता है, खुजली सा लगता है और कई बार सर दर्द भी होता है। तो आ, इसके लिए हम हमें अपने आप को वेल Hydrated रखना है। आप एनफ पानी पीजिए, आप ऑफिस में अपना बोतल रखिए और सफिशिएंट पानी पीजिए जिससे आपका बॉडी वेल Hydrated रहे और आपकी आँखों की जो नमी है वो बना हुआ रहे। उसके बाद आप घर जाते हैं तो आप साउंड स्लीप लीजिए, यानी कि आप रात में जब सोते हैं वो अनडिस्टर्ब्ड आपका स्लीप होना चाहिए, बिल्कुल जिसे बोलते हैं ना कि Healthy Sleep, बिना कोई डिस्टर्बेंस का। Healthy Sleep भी बहुत ज़रूरी है आपके आई के हेल्थ के लिए। आप उसको किस तरह से करते हैं आपको उसके ऊपर ध्यान देना होगा, किस तरह से आप हेल्दी स्लीप ले सकते हैं बिना कोई स्ट्रेस के। ठीक है, उसके बाद कुछ रूल्स है, जैसे आप अपने स्क्रीन में काम कर रहे हैं तो आप कोशिश करें कि जितना स्क्रीन का साइज़ बड़ा हो उतना अच्छा है, क्योंकि छोटा स्क्रीन का साइज़ रहता है तो लेटर्स भी छोटे हो जाते हैं और आपको उसमें ज़्यादा फोकस लगाना पड़ता है, ज़्यादा, जिससे आपकी आंखों में और ज़्यादा स्ट्रेन पड़ता है। तो आप कोशिश करें कि अब बड़ा स्क्रीन वाला डिवाइस में काम करें और छोटा डिवाइस से बचें, ठीक है। अब फोर्थ जो टिप्स है उसमें फिर से एक मॉडिफिकेशन है आपके वर्क स्पेस में कि आप लेटर्स को थोड़ा सा फॉन्ट जो है उसको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर दे, साइज को इंक्रीज़ कर दे। छोटा छोटा जो फॉन्ट रहता है उसमें आपको फोकस करने में थोड़ा सा तकलीफ होता है, आपके आइज़ को ज़्यादा ताकत या ज़्यादा स्ट्रेन लगाना पड़ता है उस छोटे छोटे लेटर्स को पढ़ने के लिए। तो आप क्या करिए कि फ़ॉन्ट साइज़ को इंक्रीज़ कर दीजिए, जिससे आपको पढ़ने में आसानी होगा। और अगर जब फ़ॉन्ट साइज़ स्मॉल रहता है तो बहुत सारे इन्फॉर्मेशन एक ही स्क्रीन में आ जाती है, जिससे भी हमारे आंखों में स्ट्रेन पड़ता है। तो अगर आप फ़ॉन्ट को इंक्रीज़ करते हैं तो वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, स्प्रेड हो जाता है, जिसकी वजह से आपके आंखों में स्ट्रेन कम पड़ता है, आपको कम फोकस करने की ज़रूरत पड़ती है। फिफ्थ और इम्पोर्टेंट टिप्स है, आप अपने आई डॉक्टर से मिलें और वो आपको लुब्रिकेटिंग वाला ड्रॉप्स देंगे, जो बहुत ज़रूरी है आपके आई को लुब्रिकेट करने के लिए। आई में जब dryness हो जाता है तो आप तुरंत तो उसके लिए कुछ करना होगा, तो उसके लिए लुब्रिकेटिंग वाला आई ड्रॉप्स आता है, उसको आप यूज़ करिए आपके आई डॉक्टर के सलाह से, जिससे आपको उससे काफ़ी फ़ायदा होगा। और इस video को भी लाइक एंड शेयर कर दें। Thank you for watching friends, bye bye.